Time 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 का अर्थ होता है वक्त, समय, मिनटों, घंटों, दिनों आदि में मापे जाने वाली अवधि को भी टाइम कहते हैं। इसको इन सेंटेंसेस में थोड़ा और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मेरे पास समझाने का समय नहीं है या मेरे पास समझाने का वक्त नहीं है, तो आप कहेंगे I don't have time to explain. I don't have time to explain. या फिर आप ये कहें कि मेरे पास खाने का समय नहीं है, तो आप कहेंगे I don't have time to eat. I don't have time to eat. या फिर आप ये कहें कि मेरे पास खेलने का समय नहीं है, तो आप कहेंगे I don't have time to play. I don't have time to play. या फिर आप ये कहें कि मेरे पास बैठने का समय नहीं है, तो आप कहेंगे I don't have time to sit. I don't have time to sit. या फिर आप ये कहना चाहें कि मेरे पास बात करने का समय नहीं है, तो आप कहेंगे I don't have time to talk. I don't have time to talk. और मेरे पास फालतू समय नहीं है को इंग्लिश में क्या कहते हैं, अगर आप जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए चैनल के होम पेज पर हज़ारों वीडियो है, जिन्हें जाकर आप देख सकते हैं।